नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। देश में तीसरी बार एनडीए की सरकार बन चुकी है। मोदी सरकार ने तीसरी बार शपथ ग्रहण कर लिया है, लेकिन अब सरकार के बनने के बाद सबसे ज्यादा चर्चा यदि हो रही है तो अब भारतीय जनता पार्टी के अगले राष्ट्रीय अध्यक्ष की हो रही है, क्योंकि जेपी नड्डा 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद जेपी नड्डा को बीजेपी का अध्यक्ष बनाया गया था, लेकिन बतौर बीजेपी का अध्यक्ष जेपी नड्डा का कार्यकाल जनवरी 2023 में ही खत्म हो चुका था। लेकिन लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए उनका कार्यकाल को जून 2024 तक बढ़ाया गया, यानी कि जेपी नड्डा का अब कार्यकाल खत्म होने को है और कैबिनेट में उनको जगह मिली है। उन्होंने मंत्री पद की शपथ भी ग्रहण कर ली है। ऐसे में अब जो चर्चा का बाजार है वो गर्म हो चुका है कि अब भारतीय जनता पार्टी का अगला अध्यक्ष कौन बनेगा। अभी हाल ही में आपको बता दें कि आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने एक बयान दिया था, जिसके बाद अब सियासी अटकलें भी लगाई जा रही है कि ऐसे में जो मोहन भागवत का ये बयान है ये अध्यक्ष को लेकर अध्यक्ष पद की ओर इशारा कर रहा है। आपको बता दें कि इस वीडियो में हम जानेंगे कि बीजेपी के अध्यक्ष के लिए कौन कौन से नाम रेस में अभी आगे चल रहे हैं, किन किन नामों पर चर्चा हो रही है कि हो सकता है आने वाले समय में इन्हीं किसी चेहरे में से एक को बीजेपी का राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया जाए। तो चलिए आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नरेंद्र मोदी सरकार के तीसरी बार शपथ ग्रहण लेने के बाद अब भाजपा के नए अध्यक्ष की चर्चा शुरू हो गई है। अध्यक्ष कौन बनेगा इसकी अटकलें तेज हो गई है। 2019 लोकसभा चुनाव के बाद जगत प्रकाश नड्डा जनवरी 2020 में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने थे। नड्डा का बतौर बीजेपी अध्यक्ष कार्यकाल जनवरी 2023 में खत्म हो गया। हालांकि लोकसभा चुनाव को देखते हुए उनके कार्यकाल को जून 2024 तक बढ़ा दिया गया था। चुनाव के बाद नड्डा को नरेंद्र मोदी सरकार की कैबिनेट में जगह दी गई है। माना जा रहा है कि बीजेपी के एक व्यक्ति एक पद की नीति के तहत पार्टी जल्द ही अपना नया अध्यक्ष तय करेगी। हाल ही में आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत के बयानों के बाद माना जा रहा है कि अध्यक्ष पद के चुनाव में अब संघ की ही चलेगी। नड्डा के बाद पहले तो अध्यक्ष पद के लिए मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान, केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव और हरियाणा के पूर्व सीएम मनोहर लाल खट्टर के नाम भी चर्चा में थे, मगर इन तीनों को मंत्रिमंडल में शामिल किए जाने के बाद अब इनकी चर्चाओं पर विराम लग गया है। अब भाजपा अध्यक्ष पद की दौड़ में पार्टी महासचिव विनोद तावड़े, बीएल संतोष, अनुराग ठाकुर, के लक्ष्मण, ओम माथुर, सुनील बंसल के अलावा स्मृति ईरानी के नाम भी आगे चल रहे हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर के अनुसार भाजपा भले ही राजनीतिक पार्टी हो, मगर संगठन में हमेशा संघ की ही चलती है, क्योंकि इससे चलाने वाले लोग ज्यादातर संघ से ही जुड़े होते हैं।
मोहन भागवत ने हाल ही में बयान दिया था कि एक सच्चा सेवक मर्यादा का पालन करता है, जिसमें मैंने किया भाव नहीं होता है, अहंकार नहीं होता है, केवल वही व्यक्ति सही अर्थों में सेवक कहलाने का अधिकारी होता है। माना जा रहा है कि पार्टी नेतृत्व को लेकर भागवत का ये बयान बेहद मायने रखता है। ऐसे में आगामी वक्त में पार्टी अध्यक्ष के चुनाव में संघ की भूमिका काफी अहम मानी जा रही है। भाजपा को आरएसएस का राजनीतिक संगठन माना जाता है। ऐसे में संघ अब नहीं चाहेगा कि आगामी विधानसभा चुनाव में पार्टी का प्रदर्शन खराब हो। महाराष्ट्र सरकार में मंत्री रह चुके तावड़े को बीएल संतोष के बाद सबसे ज्यादा प्रभावशाली महासचिव माना जाता है। उनके पास दो दशक का संगठन का अनुभव है। वो बचपन से ही संघ से जुड़े हुए हैं। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से अपनी राजनीति की शुरुआत करने वाले तावड़े के नाम पर इसलिए भी मुहर लग सकती है क्योंकि इसी साल महाराष्ट्र, हरियाणा और झारखंड में विधानसभा चुनाव होने हैं। नड्डा के बाद भाजपा अध्यक्ष की रेस में बीजेपी ओबीसी मोर्चा चीफ के लक्ष्मण का नाम भी चर्चा में है। तेलंगाना से आने वाले के लक्ष्मण बेहद कर्मठ और जुझारू जाने जाते हैं। दक्षिण के राज्यों में आंध्र प्रदेश के बाद तेलंगाना पर बीजेपी सबसे ज्यादा ध्यान दे रही है। बीजेपी अध्यक्ष की रेस में सुनील बंसल का नाम भी शामिल है, जो वर्तमान में महासचिव हैं। अमित शाह के चहेते बंसल पश्चिम बंगाल, तेलंगाना और ओडिशा जैसे तीन राज्यों के इंचार्ज भी उनकी ही अगुवाई में बीजेपी ने ओडिशा में शानदार प्रदर्शन किया और नवीन पटनायक सरकार को चारों खाने चित कर दिया। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव बीएल संतोष आरएसएस के बड़े प्रचारक भी रह चुके हैं। बीएल संतोष को बीजेपी में ये पद तब मिला जब तेरह वर्षों से ये पद संभाल रहे रामलाल की विदाई हुई। बीएल संतोष को पर्दे के पीछे रणनीति बनाने में माहिर माना जाता है। हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर से सांसद अनुराग ठाकुर का नाम भी भाजपा अध्यक्ष पद के लिए चर्चा में है। हमीरपुर लोकसभा सीट से पांच बार के सांसद अनुराग ठाकुर को इस बार मोदी मंत्रिमंडल में जगह नहीं दी गई है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी कई सभाओं में महिला वोटर्स की वकालत करते आ रहे हैं। उन्होंने अपनी लगातार तीन बार की जीत में महिलाओं की भूमिका भी मानी है। वहीं भाजपा ने संगठन में भी महिला सदस्यों की संख्या बढ़ाने के लिए व्यापक संपर्क अभियान की योजना बनाने जा रही है। वैसे भी महिला आरक्षण अधिनियम लागू हो गया है तो लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए तैंतीस फीसदी सीटें आरक्षित होंगी। इस बार अध्यक्ष पद के लिए स्मृति ईरानी के नाम की भी चर्चा है। अमेठी की पूर्व सांसद रही स्मृति ईरानी को इस बार कैबिनेट में जगह नहीं मिली है। ऐसे में भाजपा अध्यक्ष के लिए उनका नाम भी आगे चल रहा है। अगर ऐसा होता है तो वो भाजपा की पहली महिला अध्यक्ष बन सकती हैं। तो जैसा कि आपने सुना, इस वक्त बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष को लेकर चर्चा तेज हो गई है क्योंकि जेपी नड्डा का कार्यकाल खत्म हो चुका है, उनको मोदी के मंत्रिमंडल में जगह मिल गई है। ऐसे में जो नाम इस वक्त चर्चा में है वो विनोद तावड़े, बीएल संतोष, के लक्ष्मण, अनुराग ठाकुर, स्मृति ईरानी जैसे नाम है जो रेस में आगे चल रहे हैं। और अभी हाल ही में आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत ने भी एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि सच्चा सेवक वही होता है जो मर्यादा में रहता है, जो अहंकारी नहीं होता है। यानी कि उनके इस बयान को इस ओर भी जोड़ा जा रहा है कि अध्यक्ष के पद में जो संगठन आरएसएस की भूमिका है वो अहम हो सकती है। हालांकि अब देखना दिलचस्प ये होगा कि पार्टी क्या तय करती है और भारतीय जनता पार्टी का अगला अध्यक्ष कौन बनता है। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube channel ek news 24 को सब्सक्राइब कर ले। यदि आप हमें फेसबुक पर देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। धन्यवाद।